Hello friends, welcome back. कल हम लोग जो बिहार स्पेशल का स्पेशल जो हमने डिस्कस करी थी, उसमें हम लोग समरी एक्चुअली डिस्कस कर रहे थे एंशिएंट इंडिया और मेडिवल इंडिया का, इंक्लूडिंग बिहार, बिहार का भी। तो उसमें हम लोगों ने ये सारा समरी देखा था कुछ इस तरह से। ये बहुत ज़रूरी था क्योंकि बहुत सारा सवाल है जो इससे पूछा जाता है और पता चलता है कि एग्जामिनेशन में पता चलता है कि कहाँ में आया, कहाँ से आया। तो उस केस में इस बुक का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो जाता है। ये समरी हम लोगों ने कल डिस्कस करी थी। उसके पहले हम लोग बायोलॉजी, इतिहास, भूगोल तो हम लोग कर ही चुके हैं vivas panorma से, बायोलॉजी भी कर चुके हैं, एसपीडी से हम लोग बिहार का करंट अफेयर्स कर चुके हैं, उसका कुछ क्वेश्चंस है, बायोलॉजी का भी कंटिन्यूअसली चल रहा है। तो ये, ये जो हम लोग, हम लोगों ने जो समरी करी ना, इसमें बहुत लोगों ने बहुत अच्छा इंटरेस्ट दिखाया। मुझे लगा कि लोग इनकरेज हो रहे हैं इससे। इनफैक्ट ये है भी इस तरह का कंटेंट कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाने वाला है। तो इसी कड़ी में हम लोग इसको यहाँ तक कल कंप्लीट किए थे और अब इसके आगे ये जो है यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं बिहार भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष एवं बिहार। तो इसमें जो समरी जो दिया हुआ है, इसमें हमारा समरी यहाँ से शुरू होता है। कुछ लोकप्रिय विद्रोह, ये विद्रोह से सवाल रहता ही रहता है, एक आध सवाल तो जरूर पूछेगा, जो याद है तो ठीक है, वरना गलती होने का चांस बहुत ज़्यादा होता है। तो चलिए इसको देख लेते हैं। ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट भाग है, जो लोग नहीं देखे होंगे प्रीवियस वीडियो जरूर देख लीजिएगा और जो लोग नए आए होंगे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बढ़ते हैं आगे। पहला है सन्यासी विद्रोह, 1770 ईस्वी में हुआ था। सन्यासियों द्वारा धार्मिक स्थलों का भ्रमण करने पर रोक लगाने के विरोध में सन्यासियों ने विद्रोह किया था। तो ये सन्यासी विद्रोह कब हुआ था? 1770 ईस्वी में। संथाल विद्रोह 1855 ईस्वी में हुआ था। राजस्व अधिकारियों, पुलिस जमींदार तथा सूदखोरों के विरुद्ध संथाल लोगों ने सिद्धू कन्हू के नेतृत्व में विद्रोह किया था। तो सिद्धू कन्हू के नेतृत्व में संथाल विद्रोह हुआ था। कभी कभी ये पूछता है कि सिद्धू कन्हू के कन, कन्हू जो थे वो कौन सा विद्रोह को लीड कर रहे थे, तो ये किसके अगेंस्ट था? तो ये इसके अगेंस्ट था संथाल विद्रोह। ये ध्यान रखेंगे। ये भी पूछता है कि संथाल विद्रोह किसके अगेंस्ट में था, संथाल विद्रोह कब हुआ था, इस तरह का भी सवाल पूछता है, ये ध्यान रखेंगे। नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ ईस्वी से अठारह सौ इकसठ तक ये पूरा का पूरा दो साल तक चला था। नील हो अंग्रेजों द्वारा नील उपजाने वाले किसानों के प्रति अत्याचार के विरोध स्वरूप नील विद्रोह हुआ था अठारह सौ उनसठ से अठारह सौ इकसठ तक। उसके बाद रामसी, रामसी विद्रोह, भाई ये सवाल जब पूछा था ना तो हम लोग को लिटरली पता ही नहीं था कि कहाँ से पूछा है, तो बहुत मुश्किल हुई थी, लेकिन फाइनली हम लोगों ने इसे फाइंड आउट किया और पता चला कि ये रामसी विद्रोह हुआ था। इस विद्रोह में पश्चिमी घाट के आदिवासियों ने ब्रिटिश शासन के विरुद्ध विद्रोह किया था। तो ये रामसी पश्चिमी घाट, वेस्टर्न घाट जो है उसके आदिवासी ब्रिटिश शासन के अगेंस्ट में ये किए थे। रामसी विद्रोह 1822 में हुआ था, 1825 से 28 और 1829 में हुआ था, तीन बार। उसके बाद भील विद्रोह, भील सर, सरदार सेवाराम के नेतृत्व में सन 1817 1819, 1825 और 1831 में पुराने शासन शासक भारमल को पुनः शासन के रूप शासन के रूप में स्थापित करने के लिए कच्छ में विद्रोह हुआ था। ये कच्छ में भी रहा था, भील विद्रोह कच्छ में हुआ था, कच्छ गुजरात में पड़ता है। अहोम विद्रोह ये भी पूछा हुआ सवाल है, 1828 में हुआ था। गोमधर कुंवर के नेतृत्व में अहोमों ने असम के अहोम क्षेत्र के तत्कालीन ढांचे में परिवर्तन के लिए ब्रिटिश प्रयास के विरोध में विद्रोह किया था। तो ये कहाँ हुआ था? असम में हुआ था, अहोम लोगों ने किया था, ठीक है। और ये किसके नेतृत्व में हुआ था? तो गोमधर कुंवर के नेतृत्व में हुआ था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, हो सकता है कि पूछ दे इस बार। कुक्का विद्रोह अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में पंजाब के कुक्का लोगों ने गुरु राम सिंह के नेतृत्व में ब्रिटिश शासन का कड़ा विरोध किया, ठीक है। तो ये सारा विद्रोह याद रहना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और एक दो बार इसको देख लीजिएगा, डिस्कशन कर लीजिएगा। इसलिए मैं बोलता हूँ बार बार कि अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर कीजिए। ऐसा कभी नहीं सोचिए कि आपके दोस्त जो बीपीएससी का तैयारी करते हैं, चाहे आपके जो कॉलेज के स्कूल क्या बोलते हैं कोचिंग के, या फिर आपके जो फ्रेंड्स हैं या रूममेट हैं, तो ऐसा कभी मत सोचिए कि वो आपके कंपटीटर हैं। कंपटीशन हेल्दी होना चाहिए। इस तरह के शेयरिंग से ना ये एक संकुचित मेंटालिटी होता है कि हम शेयर करेंगे तो ज़्यादा <laughs> जान जाएगा या जान जाएगी, मेरा कम हो जाएगा। ऐसा नहीं है, नॉलेज बांटने से नॉलेज बढ़ता है। आप दोनों का सिलेक्शन हो जाएगा, चारों का सिलेक्शन हो जाएगा और परफॉर्मेंस आप सबका इंप्रूव करेगा। इसलिए इसको शेयर जरूर कीजिए और शेयर करके डिस्कशन कीजिए, उसका मज़ा ही कुछ और है। उसमें जो इंप्रूवमेंट आप फील करेंगे हम आपको बता नहीं सकते हैं, जब आप वो फील करने की चीज़ है कि आप में कितना ज़्यादा इंप्रूवमेंट हो रहा है। इसलिए मैं बता रहा हूँ बार बार कि बार बार कि आप लोग इस वीडियो को शेयर कीजिए, मतलब सारे वीडियोज़ को हमारे शेयर कीजिए और उन लोगों को भी बोलिए कि देखो फिर डिस्कशन कीजिए। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर एक दृष्टि डालिए, तो ये शॉर्टकट में देख लेते हैं। ग्यारह बारह मई अठारह सौ सत्तावन बहादुर शाह जफर विद्रोह नेता जो थे एवं बख्श खां, ठीक है, ये विद्रोह दिल्ली में। उसके बाद ब्रिटिश नायक कौन था? निकलसन हडसन। 20 मई अठारह सौ सत्तावन बेगम हजरत महल लखनऊ में कैंपबेल के अगेंस्ट में। 4 जून अठारह सौ सत्तावन नाना साहब और तात्या टोपे कानपुर कैंपबेल और हेवलॉक के अगेंस्ट में। उसके बाद 5 जून अठारह सौ सत्तावन रानी लक्ष्मीबाई एवं तात्या टोपे झांसी में, खुरोज था उस समय वहाँ पे, और अंग्रेज जो था ब्रिटिश नायक। 20 जून अठारह सौ सत्तावन में लियाकत अली ने किया था इलाहाबाद बनारस कर्नल नील के अगेंस्ट में। 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन कुंवर सिंह ने जगदीशपुर बिहार में किया था, ठीक है। तो ये सब पूछता है विलियम टेलर के अगेंस्ट में। 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन खान बहादुर खां बरेली कैंपबेल के अगेंस्ट में। अठारह सौ सत्तावन पीर, पीर अली पटना, विलियम टेलर था उस समय यहाँ पे। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन मौलवी अहमदुल्ला फैज़ाबाद, अठारह सौ सत्तावन अजीमुल्ला फतेहपुर जनरल। उसके बाद आता है स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े महत्वपूर्ण संगठ-, संगठन एवं संस्थाएं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एक जगह नहीं मिलता है, इसलिए याद करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन ये इस बुक का सबसे बड़ा खासियत यह है कि इसमें समरी में बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो एक जगह रखी हुई है। इसलिए मैं फिर से बोल रहा हूँ कि कोई भी वीडियो मिस मत कीजिए, वीडियो स्किप मत कीजिएगा, कुछ भी छूट जाएगा और एग्जाम में पूछ देगा फिर आपको अफसोस होगा, तो अफसोस करने वाला काम नहीं करना है। तो देखिए संस्थाएं, संस्थापक और कब हुई थी, तो एशियाटिक सोसाइटी बहुत फेमस, विलियम जोन्स ने किया था सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। आत्मीय सभा बहुत पूछता है, एशियाटिक सोसाइटी भी बहुत बार पूछा था, पूछा जा चुका है। उसके बाद आपका आता है, उसके बाद आपका आता है क्या, राजा राम मोहन राय अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में। उसके बाद वेदांत कॉलेज राजा राम मोहन राय ने बना था अठारह सौ पच्चीस में। उसके बाद युवा बंगाल आंदोलन हेनरी लुई विवियन डिरोजिया अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में। उसके बाद ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। तत्वबोधिनी सभा बहुत इंपॉर्टेंट है, देवेंद्र नाथ टैगोर, इनफैक्ट सारा का सारा इंपॉर्टेंट है, मैं जिस पे बोल रहा हूँ इसका मतलब वो नहीं इंपॉर्टेंट है, बाकी भी इंपॉर्टेंट है। तत्वबोधिनी सभा देवेंद्र नाथ टैगोर अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में बना था ये। ब्रिटिश सार्वजनिक सभा दादा भाई नौरोजी, रहनुमाई माजदायान सभा दादा भाई नौरोजी और इंडियन एसोसिएशन दादा भाई नौरोजी, ये तीनों को दादा भाई नौरोजी ने किया था अलग अलग साल में, अठारह सौ उनचालीस, अठारह सौ सैंतालीस, अठारह सौ इक्यावन, छियासठ में। उसके बाद बालिका विद्यालय ज्योति, ज्योतिबा फुले अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में बालिका विद्यालय। परमहंस सभा दादोबा पांडुरंग अठारह सौ उनचास में। Mohammad Anglo literary society Abdul Latif अठारह सौ तिरसठ में संस्था का स्थापना हुआ था। उसके बाद हाँ पूना सार्वजनिक सभा एम जी रनाडे अठारह सौ सिक्सटी एट में, छियासठ सड़सठ में। प्रार्थना, प्रार्थना समाज M G Ranade, Atmaram Pandurang and D Tagore, ये पूछता है तीनों का नाम, इसमें से कौन कौन थे संस्थापक, ती-, तीनों का नाम याद रखेंगे। अठारह सौ सिक्सटी एट में, सिक्सटी सेवन में हुआ था। उसके बाद वेद समाज, वेद समाज आता है, आचार्य केशव चंद्र सेन पूछता है। Scientific society sir Syed Ahmad Khan अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में। Aligarh Mohammedan Anglo, Anglo Oriental College sir Syed Ahmad ने ही अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में इसकी स्थापना की थी। उसके बाद आर्य समाज स्वामी दयानंद सरस्वती अठारह सौ पचहत्तर में ही की थी। इंडियन लीग शिशिर कुमार घोष अठारह सौ पचहत्तर में ही हुआ था। इंडियन एसोसिएशन आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी 1876 ईस्वी में। इसके अलावा और भी है, इस सबको देख के जाना है और इसको रिपीट कीजिए, ज़रूरत पड़े तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी लीजिए और इसको उससे भी इसको याद कीजिए, लेकिन रटिए जरूर, एकदम इसे याद कर जाइए। और डिस्कशन से सबसे ज़्यादा फायदा होता है। जो लोग नए आए हैं उसको इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को, ताकि कोई भी वीडियो आपको मिस नहीं हो। थियोसॉफिकल सोसाइटी मैडम ब्लाटास्की एवं कर्नल अल्काट 1875 ईस्वी में। भारतीय राष्ट्रीय Congress O M A O Humes अठारह सौ पचासी ईस्वी में। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन फिरोज शाह मेहता, तैयबजी एवं तैलांग अठारह सौ पचासी ईस्वी में। तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी और राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस एक साथ ही, एक साथ नहीं मतलब एक साल ही इसकी स्थापना हुई थी। उसके बाद Indian association, Indian social conference M G Ranade अठारह सौ सतासी में। उसके बाद बे, बेलूर मठ Swami Vivekananda, United Indian committee Byomesh Chandra Chatterjee Banerjee अठारह सौ तिरासी में। उसके बाद शारदा सदन रमाबाई अठारह सौ संतानवे ईस्वी में इसका स्थापना हुआ था। उसके बाद रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद अठारह सौ संतानवे ईस्वी में ही इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। Servant of India society Gopal Krishna Gokhale 1905 में इसका एस्टेब्लिश हुआ था। और मुस्लिम लीग आगा खां एवं सलीम उल्लाह 1906 में इसको एस्टेब्लिश किए थे मुस्लिम लीग को। अभिनव भारती, अभिनव भारती विनायक मोहन सावरकर, वी एम सावरकर उन्नीस सौ छः ईस्वी में इसका स्थापना हुआ था। अनुशीलन समिति बरिंद्र घोष, भूपेंद्र दत्त, बहुत पूछता है ये सब सवाल, इनफैक्ट सारा का सारा इसमें का सवाल पूछा हुआ है, ठीक है, कुछ जो छूटा हुआ होगा उसमें से पूछेगा, तो ये सारा का सारा आपको याद रखना है। और इसमें से हो सकता है रिपीट भी हो जाता है, इस तरह का सवाल रिपीट भी हो जाता है, इसलिए ध्यान रखेंगे। Social service league Narayan Malhar Joshi 1911 ईस्वी में। गदर पार्टी लाला हरदयाल काशीराम उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में स्टेब्लिश हुआ। विश्व भारती रविंद्रनाथ टैगोर उन्नीस सौ, ये उन्नीस सौ इक्यासी नहीं उन्नीस सौ ग्यारह है, और रविंद्रनाथ टैगोर इन्होंने किए थे विश्व भारती का 1911 में ही स्टेब्लिश किए थे। और ये सोशल सर्विस लीग 1911 में ही हुआ था स्टेब्लिश, ये तीनों 1911 में हुआ था, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। हिंदू महासभा मदन मोहन मालवीय, लाला लाजपत राय मिलके किए थे हिंदू महासभा 1915 ईस्वी में। उसके बाद आ जाता है home rule, home rule league Annie Besant and Tilak.
1916 ईस्वी में। Women's India association lady Sadashiv Iyer 1997 में, 1897 होगा ये, उन्नीस सौ संतानवे में नहीं होगा, 1897 होगा। खिलाफत आंदोलन अली बंधु 1919 में। उसके बाद अखिल भारतीय trade union N M Joshi 1920 में। स्वराज पार्टी मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास 1923 में। ये क्रोनोलॉजी ईयर के हिसाब से दिया हुआ है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें से एक दो सवाल रहेगा ही रहेगा। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन राम प्रसाद बिस्मिल अशफाकुल्ला खां 1924 में Hindustan Republican Association. Hindustan Socialist Republic Association H S R A Chandrashekhar Azad और भगत सिंह। क्या नाम है? Hindustan Socialist Republic Association Chandrashekhar Azad Bhagat Singh 1928 ईस्वी में। उसके बाद आ जाता है आपका बहिष्कृत हितकारिणी सभा बी आर अंबेडकर 1924 ईस्वी में। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ डॉक्टर हेग हेडगेवार एवं बी एस मुंजे 1927 ईस्वी में। स्वतंत्र श्रमिक पार्टी बी आर अंबेडकर 1936 ईस्वी में। खुदाई खिदमतगार खान अब्दुल्ला गफार खान उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। सारा का सारा इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फॉरवर्ड ब्लॉक सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। और आज़ाद हिंद फौज कैप्टन मोहन सिंह। कभी कभी आज़ाद हिंद फौज को हम लोग मान के चलते हैं कि सुभाष चंद्र बोस ने किया था, उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक का किया था, आज़ाद हिंद फौज का नहीं किया था। याद रखेंगे ये 1942 में किए थे, ये उन्नीस सौ उनचालीस में किए थे। आज़ाद हिंद सरकार सुभाष चंद्र बोस किए थे, तो आज़ाद हिंद सरकार किए थे और फॉरवर्ड ब्लॉक को सुभाष चंद्र बोस ने किया था 1943 ईस्वी में आज़ाद हिंद सरकार का। उसके बाद आता है ब्रिटिश शासन के विरोध विरुद्ध जो विद्रोह हुआ उसका, तो उसमें वर्ष में दिया है, उसके बाद विद्रोह हुआ था और प्रमुख क्षेत्र कहाँ था और नेतृत्वकर्ता कौन थे। तो देखिए सन्यासी विद्रोह, जो सन्यासी विद्रोह हम लोग उधर देख चुके हैं, उसका क्षेत्र कहाँ था ये भी पूछता है, बंगाल और बिहार। उसके बाद द्विज नारायण और केना सरदार के नेतृत्व में हुआ था, तो ये भी पूछता है। वहाँ पे तो हम लोग सन्यासी विद्रोह देखे कि कब हुआ था और किस लिए हुआ था। यहाँ पे देख रहे हैं कि सन्यासी विद्रोह कब हुआ था और उसका क्षेत्र कहाँ था और उसके नेतृत्वकर्ता कौन थे। तो 1766 से 1772 तक चुआर विद्रोह हुआ था, मिदनापुर बांकुड़ा दुर्जन सिंह ने किया था, ये बांकुड़ा बंगाल के ही क्षेत्र में पड़ता है। उसके बाद सत्रह सौ अंठानवे चौपरा विद्रोह बांकुड़ी बंगाल दुर्जन सिंह ने ही किया था। उसके बाद 1812 ईस्वी से 1819 ईस्वी तक भील विद्रोह हुआ था खान देश में, और ये चिनावा के नेतृत्व में हुआ था। और 1818 से 1820 तक बघेरा विद्रोह हुआ था ओखा मंडल क्षेत्र में, और ये बघेरा सरदार के द्वारा हुआ था। तो ये सारा कुछ भी इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा इसमें जो हम लोग जो समरी देख रहे हैं, तो इस समरी में इसके अलावा जो है वो ये है 1819 से 1831 तक कच्छ विद्रोह हुआ था, कच्छ में राजा भारमल के द्वारा। उसके बाद 1822 से अठारह तक रामोशी विद्रोह सतारा में हुआ था, महाराष्ट्र में पड़ता है, और ये चित्तर सिंह के द्वारा हुआ था। 1825 में भील विद्रोह हुआ था, <clears throat> पश्चिम घाट में शिवराम के द्वारा हुआ था। उसके बाद 1825 से 1850 तक पागलपंथी विद्रोह शेरपुर बंगाल क्षेत्र में टीपू गारो के द्वारा हुआ था। और उसके बाद 1828 से 1830 तक अहोम विद्रोह हुआ था, असम में गोमधर कुंवर के नेतृत्व में हुआ था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सारा कुछ है। 1831 में बहावी आंदोलन पटना बिहार में सैयद अहमद के नेतृत्व में हुआ था। उसके बाद 1831 से 1832 तक कोल विद्रोह हुआ था छोटा नागपुर क्षेत्र में बिंद राय मानकी के नेतृत्व में हुआ था। उसके बाद 1832 से 1833 ईस्वी खांसी विद्रोह हुआ था, जयंतिया या व गारो पहाड़ी राजा तीरथ सिंह के नेतृत्व में। उसके बाद 1838 से अठारह फरैजी विद्रोह हुआ था, फरीदपुर बंगाल दद्दू मियाँ के नेतृत्व में हुआ था। <clears throat> इसके आगे है संथाल विद्रोह 1855 से 1856, राजमहल क्षेत्र बिहार का जो एरिया है झारखंड वाला, वो सिद्धू कान्हू के नेतृत्व में हुआ था, जो अभी <clears throat> सॉरी झारखंड के क्षेत्र में चला गया है। उसके बाद अठारह से 1860 में नील विद्रोह बंगाल में हुआ था, दिगंबर एवं विष्णु विष्णु के नेतृत्व में हुआ था। उसके बाद अठारह में कूका का दूसरा विद्रोह हुआ था, पहला कूका विद्रोह हुआ था पंजाब में, ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखेंगे, कूका विद्रोह पंजाब में हुआ था, ठीक है, और ये भगत जवाहरमल के नेतृत्व में हुआ था। दूसरा कूका विद्रोह पंजाब में ही हुआ था और रामजी सिंह कूका के नेतृत्व में हुआ था। तो ये दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है, ध्यान रखेंगे। मुंडा विद्रोह रांची में, जो अभी झारखंड में है, बिरसा मुंडा के नेतृत्व में हुआ था अठारह सौ निन्यानवे में। उन्नीस सौ सत्रह में नील आंदोलन चंपारण में नील विद्रोह था, और ये नील आंदोलन, ये नील विद्रोह था बंगाल में दिगंबर और विष्णु विशु के, और ये नील आंदोलन था चंपारण में महात्मा गांधी के नेतृत्व में जो हुआ था। उसके बाद अठारह सौ उन्नीस सौ अठारह में खेरा आंदोलन हुआ था, खेरा में महात्मा गांधी के नेतृत्व में हुआ था। उसके बाद 1920 में अवध आंदोलन हुआ था, प्रतापगढ़ के क्षेत्र में बाबा रामचंद्र के नेतृत्व में हुआ था। उसके बाद <clears throat> 1921 में मोपला विद्रोह हुआ था, मालाबार केरल के क्षेत्र में अली मुसी लियर के नेतृत्व में। उसके बाद अठारह उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में एका विद्रोह हुआ था अवध के क्षेत्र में। उसके बाद 1924 में कोल विद्रोह केरल में केपी के मेनन के नेतृत्व में हुआ था। शस्त्रागार विद्रोह 1930 में चटगांव में हुआ था सूर्य सेन के नेतृत्व में। उसके बाद 1930 ईस्वी में मणिपुर विद्रोह हुआ था, मणिपुर में रानी गैडिन लियू के नेतृत्व में। 1931 से 32 तक मंदिर विद्रोह केरल में हुआ था और ये सुब्रमण्यम तिरुव के नेतृत्व में हुआ था। 1942 में बलिया विद्रोह हुआ था। <clears throat> बलिया विद्रोह हुआ था चिंतू, चित्तू पांडे के नेतृत्व में, और नौसेना विद्रोह हुआ था मुंबई में। तो ये है जो ब्रिटिश शासन के विरोध में विद्रोह हुआ था। और ये, ये जो चैप्टर दूसरा था, भा-, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम और बिहार, तो इसका समरी इतना है। और इसके आगे अभी देखते हैं, यहाँ तक हम लोग कर चुके। अब इसके आगे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं बिहार के आगे हम लोग इसमें क्या समरी है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें <clears throat> already ये हम लोग देख चुके हैं इसके पहले, इसमें से एक, एक दो और है कृषक आंदोलन जो है, तो ये कृषक आंदोलन कौन कौन सा था, तो नील आंदोलन अठारह सौ अंठावन से साठ तक पौना बंगाल में हुआ था, चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण में हुआ था। ये कृषक आंदोलन है, देखिए देखेंगे कि ये कृषक प्रमुख कृषक आंदोलन है, ये ध्यान रखेंगे। उसके बाद खेरा आंदोलन भी कृषक आंदोलन था, ये महाराष्ट्र में था। बरदोली वाला भी कृषक आंदोलन था, ये भी ये सूरत गुजरात में था। और तेभागा आंदोलन था उन्नीस सौ सैंतालीस छियालीस में हुआ था बंगाल में। तो ये आपका कृषक आंदोलन हो गया। इसके आगे आपका जो आता है वो हम लोग देख लेते हैं। तो इसके आगे जो समरी है वो बिहार ऐतिहासिक परिदृश्य है, ठीक है, प्राचीन काल महत्वपूर्ण तथ्य। तो ये प्राचीन काल महत्वपूर्ण तथ्य मैडम ने ऑलरेडी इसको डिस्कस करा हुआ है। vivas panorma का जो हम लोग बुक इतिहास का डिस्कस किए थे, प्राचीन भारत, प्राचीन बिहार का इतिहास जो था, प्राचीन बिहार, तो उसका चौथा नंबर जो वीडियो था उस पर ये डिस्कशन हो चुका है। और ये कहाँ तक हुआ है, तो प्राचीन बिहार तक हो चुका है। मतलब ये पेज और ये पेज और ये पेज, ये दो पेज चार पेज मतलब हो चुका है। और मध्यकालीन वो पढ़ाने आगे लगी थी तो मध्यकालीन वाला इसमें से डिस्कशन नहीं हुआ था। तो टाइम बचाने के लिए ये ऐतिहासिक वाला मैं छोड़ रहा हूँ, परिदृश्य वाला, और ये वीडियो आप लोग आपके आई बटन में भी आ रहा होगा, आप लोग वहाँ पे देख सकते हैं ऐतिहासिक परिदृश्य। उस चार नंबर वीडियो में जो चार नंबर मैडम ने पढ़ाया था vivas panorma का, उसका मैं ये आई बटन में दिख रहा होगा आपको, तो वो वीडियो देख लीजिएगा। और मैं यहाँ पे टाइम बचाने के लिए मध्यकालीन, मध्यकाल का महत्वपूर्ण तथ्य पे मैं चलता हूँ, ताकि थोड़ा फास्ट हो जाएगा, टाइम भी बचेगा, जो रिपीटेशन करने का कोई मतलब नहीं है, अपने पास टाइम कम है। बिहार में मुस्लिम प्रभुत्व की स्थापना का श्रेय इख्तियारुद्दीन बिन बख्तियार खिलजी को जाता है, को है। बारह सौ ईस्वी में लगभग उसने नालंदा और विक्रमशिला को लूट कर विध्वंस कर दिया था, ठीक है। तो मुस्लिम प्रभुत्व का जो जाता है स्थापना का श्रेय किसको जाता है, बख्तियार खिलजी को जाता है। बारह सौ ग्यारह में हुसामुद्दीन खान खिलजी ने गयासुद्दीन की उपाधि धारण कर बिहार पर अपना अधिकार स्थापित कर लिया था। कौन?
हुमाशु हुमा हुसामुद्दीन खास खिलजी ने गयासुद्दीन की उपाधि धारण की और उसने बिहार में अपना अधिकार बना लिया था। उसके बाद आ जाता है इल्तुतमिश ने दिल्ली सिंहासन पर बैठने के उपरांत बिहार पर अपना प्रभुत्व स्थापित कर बिहार का शासन इख्तियारुद्दीन चुस्तकबा यांगांतुत तथा कुछ समयोपरांत इजुद्दीन तु, तुगरिक तुगान खान को प्रदान किया था। इसके बाद अलाउद्दीन जानी बिहार का सूबेदार बनाया गया। तुगलक काल में बिहार दिल्ली सल्तनत का एक प्रांत था। तो तुगलक काल में प्रांत था कि नहीं, ये था। उसके बाद तेरह सौ चौरानवे ईस्वी में तुगलक सुल्तान नसीरुद्दीन मोहम्मद ने बिहार का शासन ख्वाजा जहां को सौंप दिया था। तुगलक सुल्तान नसीरुद्दीन मोहम्मद ने बिहार का शासन किसको दे दिया था? इसको दे दिया था, ख्वाजा जहां को सौंप दिया था। उसे सुल्तान उस सर की उपाधि प्राप्त की थी। दक्षिण बिहार में महाराज हरराज तथा महाराज राजकुमार गजराज सिंह ने तुगलक शासन के अंतिम दिनों में विद्रोह किया, परंतु मलिक सखर ने गौघाट के युद्ध में उन्हें मार डाला तथा विद्रोह का उन्मूलन कर दिया। तो दक्षिण बिहार में कौन लड़ा था? महाराज हरराज तथा महाराज कुमार गजराज सिंह ने तुगलक शासन के अंतिम दिनों में, ये कभी बीच से उठा के इन बिटवीन लाइन जो सवाल पूछा जाता है ना, तो ये इन बिटवीन लाइन वाला ये सवाल है, कभी कभी उठा के दे देता है कि दक्षिण बिहार में तुगलक के अंतिम समय में विद्रोह किसने किया था? तो महाराज हरराज तथा महाराज कुमार गजराज सिंह के ने किया था। और हालांकि वो लोग सखर ने, मलिक सखर ने गौघाट के युद्ध में उन्हें हरा दिया था। उसके बाद चौदह सौ इक्यानवे में सिकंदर लोदी ने से पराजित होकर जौनपुर के सुल्तान हुसैन शाह सरकी ने बिहार में शरण ली थी। तो सिकंदर लोदी से हार कर जौन शाह सरकी बिहार में शरण लिया चौदह सौ इक्यानवे ईस्वी में। उसके बाद शेख, ये पूरा थोड़ा सा और छोटा मैं करता हूं ताकि कोई छूटे नहीं पार्ट। हाँ, तो शेख शरफुद्दीन अहिया मनेरी की कब्र पटना के नजदीक दुर्गेशपुर के नामक स्थान पर है। किसकी कब्र? शेख शरफुद्दीन अहिया मनेरी की कब्र पटना के नजदीक दुर्-, दुर्वेशपुर नामक स्थान पर है। चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में हुसैन सरकी को पुनः पराजित कर सिकंदर लोदी ने बिहार में प्रवेश करने के उपरांत इस शेख की कब्र पर फतिहा पढ़ा था। ठीक है, पटना के नजदीक बाढ़ नामक स्थान पर सिकंदर लोदी की सेना ने बंगाल के सुल्तान की सेना से युद्ध कर बिहार में प्रभुता प्राप्त कर ली थी। तब पटना के नजदीक बाढ़ में सिकंदर लोदी की सेना ने बंगाल के सुल्तान से लड़ा था। सिकंदर लोदी की सेना बंगाल के सुल्तान से कहाँ लड़ा था? बाढ़ में लड़ा था। ठीक है, जो बिहार में पड़ता है। उसके बाद बिहार पर प्रभुत्व स्थापित कर लिया था। इब्राहिम लोदी के काल में दरिया खां नुहानी बिहार का सूबेदार था। इब्राहिम लोदी काल में कौन था? दरिया खां नुहानी बिहार का सूबेदार था। तो कभी ऐसा भी सवाल पूछ देता है कि इब्राहिम लोदी के काल में कौन था बिहार का सूबेदार? तो दरिया खां नुहानी। उसने लोदी सुल्तान के विरुद्ध विद्रोह किया। उसकी मृत्यु हो जाने पर विद्रोह का नेतृत्व उसके पुत्र बहादुर खां नुहानी ने किया तथा अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर सुल्तान मुहम्मद मुहम्मद की उपाधि प्राप्त की। उसके बाद चौदह सौ अठारह ईस्वी में <clears throat> जलालुद्दीन बंगाल के शासक ने बिहार की दक्षिणी क्षेत्र टिपरा रोहतासगढ़ में अपना अधिकार कर लिया था चौदह सौ अठारह ईस्वी में। चौदह सौ पंचानवे में बंगाल के सुल्तान अलाउद्दीन हुसैन ने उत्तरी बिहार के क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। पंद्रह सौ बाईस ईस्वी में बिहार में लोहानी अफगानों का प्राधान्य स्थापित हो गया था। तब पंद्रह सौ बाईस में बिहार में लोहानी अफगान आ चुके थे। नुसरत शाह के शासन में बाबर की सेनाओं ने सारण क्षेत्र पर आक्रमण किया था। किसके शासन में बाबर की सेना ने बिहार में सारण पर आक्रमण किया था? तो नुसरत शाह के शासन में बाबर की सेनाओं ने सारण के क्षेत्र पर आक्रमण किया था। अंततः दोनों के मध्य शांति समझौता संपन्न हुआ था। उसके बाद पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में बिहार में शेर खां सूरी की गतिविधियां तेज हो गई। पंद्रह सौ चौंतीस में शेर शाह सूरी का खां या शाह जो भी है, सूरी का वास्तविक नाम फरीद था। ठीक है, सासाराम के जागीरदार हसन खां सूर का पुत्र था। हसन खां ने सासाराम तथा ख्वासपुर की ख्वासपुर की जागीर की व्यवस्था का दायित्व फरीद को सौंप रखा था, परंतु सौतेले भाई के दुर्व्यवहार से तंग आकर फरीद बिहार के सुल्तान के आश्रय में पहुंचा, जहां उसने एक शेर से बिहार के सुल्तान बहार खां की रक्षा की। तो पूछता है कि सरदार जो फरीद था उसने शेर की रक्षा किससे की, किस किसकी रक्षा शेर से की थी? तो बहार खान की रक्षा की थी। फलस्वरूप कृतज्ञ बहार खान ने उसे शेर खां की उपाधि अलंकृत की थी। तो शेर खां की उपाधि किसको अलंकृत की थी? फरीद को। किसने की थी? तो बहार खान ने शेर खां की उपाधि इसको दी थी। उसके बाद शेरशाह का मकबरा सासाराम में स्थित है। यह स्थापत्य कला का सुंदरतम प्रतीक है। खानवा के युद्ध के उपरांत पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी इब्राहिम लोदी का भाई महमूद बिहार में अफगानों को संगठन अफगानों को संगठित करने में संलग्न हो गया था। तो इब्राहिम लोदी का भाई कौन था? महमूद। ठीक है ना। खानवा के युद्ध के बाद संगठित करने लगा था। बहार खां सुल्तान महमूद की मृत्यु के उपरांत शेर खां उसके अल्पवयस्क पुत्र जलाल खां का संरक्षक नियुक्त हो गया था। पंद्रह सौ उनतीस में बंगाल के सुल्तान नुसरत शाह के बिहार पर आक्रमण को शेर खां ने विफल कर दिया। कौन आक्रमण किया था बिहार भाई? बंगाल का सुल्तान नुसरत खां आक्रमण किया था, जिसको उसने विफल कर दिया शेर खां ने। इससे शेर खां अफगानों में लोकप्रिय हो गया। ठीक है, पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी में बिहार पर हुमायूं के आक्रमण के समय शेर खां ने रोहतासगढ़ के चूड़ामणि को धोखा देकर छल से अधिकार प्राप्त कर लिया। चूड़ामणि को धोखा दिया और उस पर अधिकार प्राप्त कर लिया। मुगल सम्राट अकबर के काल में मुगल सेना नायक मुनीब खान ने बिहार पर अधिकार कर व्यवस्था स्थापित की थी। कौन किया था भाई? मुनीब खां। किसके समय में? तो अकबर के समय में। उसके बाद रोहतासगढ़ के महल फतेहपुर सीकरी के, रोहतासगढ़ के महल फतेहपुर सीकरी के भवनों के अनुरूप निर्मित किए गए थे। पंद्रह सौ संतानवे ईस्वी में निर्मित यह स्थापत्य के सुंदर प्रतीक समझे जाते हैं। मनेर पटना के नज़दीक जो है में मखदूम शाह दौलत का 1616 ईस्वी में निर्मित मकबरा बिहार में मुगल स्थापत्य का उत्कृष्ट प्रतीक है, सर्वोत्कृष्ट सर्वोत्कृष्ट प्रतीक है। तो मनेर में जो है मखदूम शाह दौलत का जो मकबरा है जो 1616 ईस्वी में बनाया गया था वो मुगल स्थापत्य का सर्वोत्कृष्ट प्रतीक माना जाता है। उसके बाद जहांगीर के काल में यहाँ दुर्जन साल ने विद्रोह किया। विद्रोह का दमन कर बिहार में हीरो की खानों के क्षेत्र पर मुगल प्रभुत्व स्थापित हो गया। बिहार में जो हीरो का खान था, जहांगीर के काल में यहाँ दुर्जन साल ने विद्रोह किया और विद्रोह का दमन कर बिहार में हीरो के खान को ये छीन लिया, उस पर अपना अधिकार जमा लिया। उसके बाद शाहजहां के काल में बिहार का सूबेदार कौन था? शाइस्ता खां था। शाहजहां के काल में बिहार का सूबेदार शाइस्ता खां था। सिखों के गुरु तेग बहादुर ने बिहार में सासाराम, पटना, बोधगया की यात्रा की थी। तो ये पूछता है कि तेग बहादुर जी ने कहाँ कहाँ की यात्रा की थी? सासाराम, पटना और बोधगया की। राजमहल उत्तरी राजमहल उत्तरी बिहार में निर्मित संगी दलान शाहजहां काल के स्थापत्य का सुंदर प्रतीक है। संगी दलान ये कब के है? शाहजहां के काल का है। उसके बाद सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी से सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी के दौरान नागपुर के शासक रघुजी भोसला ने बिहार पर आक्रमण के दौरान भयंकर लूटपाट कर बिहार में को तबाही के कगार पर ढकेल दिया था। कब? सत्रह सौ सैंतालीस से सत्रह सौ इक्यावन तक नागपुर के शासक जो थे रघुजी भोसला, उसने अटैक किया था और बिहार को तबाह कर दिया था। मुगल काल सरकार ने सूबा बिहार में सारण, चंपारण, तिरहुत, हाजीपुर, रोहतास, भोजपुर थे। औरंगजेब के शासनकाल के अंतिम दिनों में पटना का नाम, नाम अजीमाबाद कर दिया गया था। ये औरंगजेब के टाइम में किया गया था। उसके बाद मुगल मुगल के मुगल में बिहार में मुगल में मुगल काल में बिहार में शोरा, हीरे, संगमरमर पत्थर खनिजों के लिए व्यापारी आकर्षित होते थे। पटना में टकसाल थी तथा रेशम, सूती वस्त्र, नौका निर्माण, मृदभांड उद्योग विकसित थे। तो ये सारे उद्योग उस समय हुआ करते थे जो आज के डेट में नहीं है। उसके बाद आ जाता है बिहार का राष्ट्रीय आंदोलन आधुनिक काल में। ठीक है, तभी आधुनिक काल में चलते हैं। बिहार का राष्ट्रीय आंदोलन आधुनिक काल में भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। ठीक है, और इसको करना बहुत जरूरी है। पलासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में के समय बिहार बंगाल का भाग्य था, बिहार बंगाल राज्य का भाग था। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में यहाँ की दीवानी अंग्रेजों को प्राप्त हो गई थी। सत्रह सौ पैंसठ में संतावन में बिहार का भाग था पलासी युद्ध में, और उस समय दीवानी प्राप्त हो गई थी अंग्रेजों को।
सत्रह सौ पैंसठ में बिहार का। सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में बिहार में भयंकर अकाल का चपेट में था। सत्रह सौ सत्तर इकहत्तर में बिहार की का पूर्णिया क्षेत्र सन्यासी विद्रोह का केंद्र था। ठीक है, ये भी पूछता है सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में जो सन्यासी विद्रोह में बिहार में जो केंद्र था वो पूर्णिया था। पटना तथा सारण क्षेत्र भी विद्रोहियों के केंद्र स्थल थे। अठारहवीं शताब्दी के मध्य में पटना अफीम उत्पादन का और विक्रय का महत्वपूर्ण क्षेत्र था। कब? अठारहवीं शताब्दी के मध्य में पटना अफीम उत्पादन और विक्रय का महत्वपूर्ण क्षेत्र था। उसके बाद आपका अठ पलासी के युद्ध के पश्चात पटना कौंसिल ने इस पर इजारेदारी स्थापित की थी। इसके आगे हम लोग देख रहे हैं, हम लोग समरी देख रहे हैं, इसलिए बहुत डिस्कशन इसमें हम लोग नहीं कर रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी इसको हम लोग पढ़ चुके हैं vivas panorma से। तो हम लोग समरी देख रहे हैं। अठारहवीं शताब्दी में बिहार सोरा उद्योग का चर्चित केंद्र था। तो सोरा उद्योग का चर्चित केंद्र अठारहवीं शताब्दी में था बिहार। ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल का नवाब मीर जाफर से सोरा की इजारेदारी प्राप्त की थी। सोरा उत्पादन का मुख्य केंद्र हाजीपुर, तिरहुत, सारण, पूर्णिया था। तो सोरा का मुख्य केंद्र कौन था? हाजीपुर, तिरहुत, सारण, पूर्णिया। अठारह सौ पचपन छप्पन ईस्वी में संथाल विद्रोह का कार्य क्षेत्र बिहार था। विद्रोह के दो प्रमुख नेता चांद और भैरव भागलपुर के नजदीक युद्ध में वीर गति को प्राप्त हुए थे। तो ये सवाल पूछता है, संथाल विद्रोह तो किसी और के नेतृत्व में हुआ था, सिद्धू और कान्हू के नेतृत्व में हुआ था, लेकिन इसके जो दो प्रमुख नेता थे चांद और भैरव, भागलपुर के नजदीक युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुए थे। याद रखिएगा इनका नाम जो वीरगति को प्राप्त हुए थे, क्योंकि ये भी पूछता है। अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह का आरंभ पटना के पीर अली के नेतृत्व में तीन जुलाई अठारह सौ सत्तावन को हुआ। दानापुर के सातवीं, आठवीं तथा चालीसवीं देसी पलटन ने 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह कर दिया। ये पलटन ने जगदीशपुर के कुंवर सिंह से मिल गई थी। इन्हीं के सहयोग से वीर कुंवर सिंह ने आरा पर अधिकार कर लिया था। बहुत कठिनाई के उपरांत अंग्रेजों ने 14 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को आरा तथा जगदीशपुर पर अधिकार कर लिया था। तो, तो आरा और जगदीशपुर पर अधिकार अंग्रेजों ने दोबारा कब किया? 14 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का समय गया तथा सीमावर्ती क्षेत्र नवादा, जहा, जहानाबाद, राजगीर, अमरथू आदि में क्रांतिकारियों का नेतृत्व हैदर अली खां, मेहंदी अली खां, अहमद खां, गुलाम अली खां, हुसैन बख्श खां, हुक्कू सिंह, ननकू सिंह, फतेह सिंह ने किया था। छपरा के विद्रोह का नेतृत्व मोहम्मद हुसैन खां ने किया था। उसके बाद 1822 से अठारह सौ अड़सठ ईस्वी के मध्य पटना बहावी आंदोलन का केंद्र था। बहावी आंदोलन का भी केंद्र रहा है पटना। ये 1822 से अठारह सौ अड़सठ के बीच रहा है। बहावी आंदोलन का बिहार के प्रमुख नेता कौन थे? मौलवी विलायत अली थे। और रायबरेली के सैयद अहमद द्वारा आरंभ किए गए बहावी आंदोलन सैयद अहमद के द्वारा आरंभ हुआ था बहावी आंदोलन के अंतर्गत सैयद अहमद द्वारा पटना में चार खलीफा नियुक्त किए गए थे, विलायत अली, इनायत अली, शाह मोहम्मद हुसैन और फरहत हुसैन। ये चारों का नाम भी याद रखेंगे क्योंकि ये भी सवाल पूछता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, इस तरह का सवाल पूछता है बिहार स्पेशल में। ठीक है, बाद में अहमदुल्ला खां बहावी आंदोलन का नेता बन गया। बाद में कौन बन गया? तो अहमदुल्ला खां बन गया। उससे अठारह ईस्वी में बंदी बना लिया गया था। 30 अप्रैल 1908 ईस्वी को मुजफ्फरपुर के प्रमुख प्रमुख वकील प्रिंगले केनेडी की गाड़ी पर खुदीराम बोस तथा प्रफुल्ल चाकी ने बम फेंका था। द्वारा किंग्सफोर्ड की हत्या के उद्देश्य से बम फेंका फेंका गया। उसमें श्रीमती केनेडी तथा उसकी पुत्री की हत्या हो गई। अठारह उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में अंग्रेज सरकार ने मुजफ्फरपुर के रत्नाकर प्रेस से मुद्रित पुस्तिका, पुस्तक माँ की पुकार तथा 12 जुलाई 1919 की को प्रकाशित कविता खूनी कफन को जब्त कर ली थी। तो ये रत्नाकर प्रेस कहाँ था? मुजफ्फरपुर में था। वो कौन सा पुस्तक मुद्रित करता था? माँ की पुकार। और बारह और प्रकाशित एक और कविता होती थी खूनी कफन। ठीक है, ये दोनों को जब्त कर लिया था। तो ये भी दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। हालांकि इसमें सारा कुछ इंपॉर्टेंट है, हम लोग तो ऑलरेडी इसको समरी में पढ़ रहे हैं। Everything is important in this book, जो भी समरी में दिया हुआ है, तो आप लोगों से कुछ भी मिस नहीं होना चाहिए। इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ, जो लोग नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो आप लोगों से मिस नहीं हो। अशफाक खां के नेतृत्व में दरभंगा के बॉयज एसोसिएशन की स्थापना हुई। तो अशफाक खां ने बॉयज एसोसिएशन की स्थापना कहाँ की थी? दरभंगा में की थी। जनवरी 1901 में दरभंगा में सरस्वती अकादमी स्थापित कर जन आंदोलन को तीव्र किया गया। सरस्वती अकादमी भी दरभंगा में ही स्थापित किया गया और जन आंदोलन को तीव्र किया गया। 1906 ईस्वी में बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस गठित की गई 1906 में। 1908 में नवाब सरफराज हुसैन खान के नेतृत्व में बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी की गठन का गठन किया गया। बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी का गठन किसके नेतृत्व में किया गया? तो नवाब सरफराज खां के नेतृत्व में किया गया था। स्टूडेंट बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस गठित हुआ 1806 में और 1808 में ये गठित हुआ। इसका पहला अधिवेशन पटना में हुआ। इस अधिवेशन के अध्यक्ष सैयद हसन इमाम तथा कोषाध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा थे। तो याद रखेंगे कि बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के जो अध्यक्ष थे, पहला जो हुआ अधिवेशन पटना में हुआ और उसके अध्यक्ष थे सैयद हसन इमाम तथा कोषाध्यक्ष जो थे वो सच्चिदानंद सिन्हा थे। एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह बिहार का पृथक प्रांत के रूप में गठन हुआ। एक अप्रैल उन्नीस सौ बारह को बिहार एक पृथक प्रांत के रूप में गठन हुआ। कहाँ से निकला? बंगाल से। इसी वर्ष बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन पटना में हुआ। तो बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? पटना में हुआ था। और मजरूल हक सम्मेलन के स्वागताध्यक्ष तथा सच्चिदानंद सिन्हा सचिव थे। तो पटना का जो अधिवेशन हुआ था, बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन जो हुआ था वो पटना में हुआ था। तो ये भी पूछता है कि बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो पटना में हुआ था, याद रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और 1 अप्रैल 1912 को बिहार पृथक राज्य बना और इसके पटना अधिवेशन जो कांग्रेस का हुआ था, पहला अधिवेशन बिहार का, उसके जो सम्मेलन के स्वागताध्यक्ष जो थे वो थे मजरुल हक और सच्चिदानंद सिन्हा उसके सचिव थे। बिहार के नए प्रांत गठन में कायस्थ वर्ग की मुख्य भूमिका थी। उन्होंने सच्चिदानंद सिन्हा के नेतृत्व में अलग प्रदेश का, जिसमें अपना विश्वविद्यालय तथा उच्च न्यायालय हो, आंदोलन चलाया था, ठीक है। तो उन्होंने सच्चिदानंद के नेतृत्व में, तो ये बिहार को अलग प्रांत बनाने का नेतृत्व करने वालों में कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा थे। उसके बाद 16 दिसंबर 1916 को बांकीपुर की सभा में बिहार में पहली home rule home rule league की स्थापना की गई, जिसके अध्यक्ष कौन थे? तो बिहार में जो अध्यक्ष थे होम रूल लीग की स्थापना की गई थी, तो उसके पहले इसके अध्यक्ष थे मजरुल हक। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस तरह का सवाल पूछता है और खूब पूछता है, ऐसा नहीं कि कोई भी चीज़ इसमें स्किप करने लायक है। एवरीथिंग आपको बार बार पढ़ेंगे, इसको रटने से ज़्यादा मेरे ख्याल से इसको समझने की ज़रूरत है। आप बस दो चार पांच बार इसको पढ़ेंगे, इसको देखेंगे, इसको डिस्कशन करेंगे तो बहुत जल्दी याद हो जाएगा। और विश्वास मानिए, अगर आप अच्छे से पढ़ के जाएंगे तो बीपीएससी पीटी पक्का हो रहा है। और हम लोग तो कंटिन्यू करने वाले हैं फाइनल इंटरव्यू तक। चलिए, नील की आसामीवार खेती के तीन तरीके थे, कुर-, कुरथौली, खुश्की, तिनकठिया। अभी देखिए तिनकठिया हम लोग जानते हैं, खुश्की, कुर्थ-, कुरतौली, ये जो नाम है पूछ देगा, फिर हम लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। तो नील के आसामीवार खेती के तीन तरीके थे, कुरतौली, खुश्की और तिनकठिया। कुरतौली में आसामी खेत व घर दीर्घकाल के लिए बंधक हो जाता था। कुरतौली में आसामी का खेत और घर लंबे समय के लिए बंधक हो जाता था। खुश्की में कोठी के रैयत न होने वालों के साथ पट्टा किया जाता था। तिनकठिया में आसामी अपने खेत में प्रति बीघा तीन कट्ठे के हिसाब से नील की खेती करता था। तो ये तीनों नियम आप समझ लिए, तीनों नियम को समझ के याद रखना है और पूछ दिया तो उसको एक्सप्लेन करना है कि दीर्घकाल के लिए बंधक हो जाता था आसामी का जो भी खेतिहर थे उनका अपना घर और जमीन बंधक हो जाता था। कुरथौली में, खुश्की में रैयत नहीं होने पर पट्टा मिलता था और तिनकठिया में अपने एक बीघा के खेत में तीन कट्ठा के हिसाब से नील की खेती करनी पड़ती थी। नीलह साहबों के अत्याचार के विरुद्ध पहला विद्रोह 1868 में लाल सरैया कोठी में शुरू हुआ था। उसका आंदोलन, दूसरा आंदोलन 1907 से 1908 में शेख गुलाम शीतल राय के नेतृत्व में आरंभ हुआ था। दिसंबर 1916 में लखनऊ के अधि-, कांग्रेस अधिवेशन में बिहार के राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण आने का निमंत्रण दिया। इसी अधिवेशन में नीलों के अत्याचार के विरुद्ध प्रस्ताव पारित किया गया था। तो कांग्रेस के किस अधिवेशन में नीलों के अत्याचार के विरुद्ध प्रस्ताव पारित किया गया था? तो वो लखनऊ कांग्रेस अधिवेशन में, और उसमें बिहार से कौन गए थे? राजकुमार शुक्ल गए थे। उन्होंने ही गांधी जी से रिक्वेस्ट किया कि आप चंपारण आइए, ठीक है। तो उसके पहले भी देखिए आंदोलन हो चुका है, ठीक है। तो पहला जो आंदोलन होता है अठारह सौ सड़सठ में हुआ था और दूसरा 1907 से 1908 तक चला था। उसके बाद आता है चंपारण आंदोलन में गांधी जी, गांधी जी के अन्य सहयोगी बिहार के राजेंद्र प्रसाद, ब्रज किशोर प्रसाद, धरणीधर अनुग्रह नारायण सिंह थे। तो इस चंपारण आंदोलन में गांधी जी के अन्य सहयोगी का भी नाम पूछता है कभी-कभी राजेंद्र, चाहे कि इसमें से कौन थे या इसमें से कौन नहीं थे। तीन चारों लोगों का नाम, पांच लोगों का नाम आप याद रखेंगे, एक दो तीन चार, चार लोग थे गांधी जी, पांच लोग थे, इनका नाम याद रखेंगे, ठीक है। और इसमें से पूछेगा कौन थे कौन नहीं थे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। जून 1919 में बिशु विशुभरण स्वामी विद्यानंद के नेतृत्व में दरभंगा राज्य में किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ, जो चंपारण के आंदोलन से प्रेरित था। तो विशुभरण के नेतृत्व में हुआ आंदोलन जून 1919 में। कहाँ हुआ भाई? तो दरभंगा में हुआ, जो किसान आंदोलन ये चंपारण आंदोलन से प्रेरित था। दिसंबर 1920 में गांधी जी ने बिहार की यात्रा की। इस यात्रा में असहयोग आंदोलन की पृष्ठभूमि निर्माण कर दी थी 1920 में गांधी जी ने। अच्छा, बिहार राष्ट्रीय आंदोलन, बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय की स्थापना, जिसको आप लोग बीएन कॉलेज करते हैं, Bihar national college, BN college, 5 जनवरी 1921 को ही आप लोग जो बीएन कॉलेज देखेंगे उस पर डेट देख लीजिएगा, यही डेट लिखा हुआ है कॉलेज के ऊपर, जो मेन गेट है बीएन कॉलेज के ऊपर ऐसा लिखा हुआ है ये डेट 5 जनवरी 1921। महात्मा गांधी ने बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय का उद्घाटन 6 फरवरी 1921 को किया था। उसी दिन उन्होंने बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन भी किया था। राष्ट्रीय महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, विद्यापीठ के कुलपति मजरूल हक थे। तो राष्ट्रीय महाविद्यालय के प्राचार्य कौन थे? प्रिंसिपल डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और विद्यापीठ के कौन थे? तो मजरूल हक। पूछता है भाई सवाल, इस तरह का सवाल पूछता है। इनफैक्ट आपको देख के भी लग रहा होगा क्वेश्चन बैंक आप लोग देखते होंगे तो हाँ ये तो सवाल पूछता है। तो हम लोग ना समरी कर रहे हैं ताकि हमारा कंटेंट फास्ट निकल जाए। इतनी मोटी बुक तो हम लोग इतना शॉर्ट स्पैन में पढ़ नहीं सकते हैं। ऑलरेडी हम लोग vivas panorama से पूरा का पूरा इतिहास पढ़े हुए हैं, तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, बिहार का कुछ भी नहीं छूटने वाला है आपसे। असहयोग आंदोलन, हाँ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के प्रयत्नों से 1906 ईस्वी में बिहार बिहारी स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस स्थापित हुई थी। असहयोग आंदोलन के दौरान खाद्यान्न के अभाव में से पीड़ित लोगों ने उत्तरी बिहार और भागलपुर में अनेकों बाजार को लूट लिया था। असहयोग आंदोलन के दौरान उत्तरी बिहार और भागलपुर में बाजारों को लूट लिया गया था।
बिहार उड़ीसा सरकार के मुख्य सचिव रैनी ने एक परिपत्र 31 जनवरी 1921 को असहयोग आंदोलन के दमन हेतु राष्ट्रीय सभी मजिस्ट्रेटों के नाम जारी किया। असहयोग आंदोलन के समय बिहार उड़ीसा प्रांत का गवर्नर कौन था? लॉर्ड सिन्हा थे उस समय गवर्नर बिहार उड़ीसा प्रांत के, मतलब बिहार उड़ीसा उस समय एक ही था। बिहार कौमी सेवक दल का गठन 27 नवंबर 1921 को बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के द्वारा किया गया था। तो बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने बिहार कौमी सेवक दल का गठन 27 नवंबर 1921 को किया था। कभी कभी डेट भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। 21 नवंबर 1921 को लॉर्ड सिन्हा के त्याग पत्र जो गवर्नर पर छोड़ने के संबद्ध थे था को ब्रिटिश सरकार ने स्वीकार कर लिया। दिसंबर 1922 के कांग्रेस का नया गया अधिवेशन की अध्यक्षता सी आर दास ने की थी। तो बिहार में जो दूसरा अधिवेशन हुआ था वो कहाँ हो गया? गया में। पहला कहाँ हुआ था? पटना में। याद रखेंगे, ये सवाल पूछता है, इनफैक्ट पूछा हुआ है, आप क्वेश्चन बैंक उठा के देखेंगे आपको मिलेगा। ठीक है, तो उसकी अध्यक्षता किसने की थी? सी आर दास ने की थी। पहली अध्यक्षता किसने की थी? वीडियो स्किप नहीं किए होंगे तो आपको पता होगा, स्किप कर गए होंगे तो थोड़ा सा पीछे जाके देख लीजिएगा। मई 1925 की बिहार सरकार की रिपोर्ट पटना, मुंगेर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर के ग्वाला, ग्वाल आंदोलन का उल्लेख करती है। ठीक है, इस आंदोलन का उद्देश्य सामाजिक उत्थान था। तो ग्वाल आंदोलन का उद्देश्य क्या था? सामाजिक उत्थान था। उसके बाद सी एफ एंड्रूज 1925 ईस्वी में जमशेदपुर लेबर एसोसिएशन के अध्यक्ष बने। जम, जम सविनय अवज्ञा के बिहार के नियुक्त प्रादेशिक डिक्टेटर दीप नारायण सिंह थे। सविनय अवज्ञा में बिहार में नियुक्त प्रादेशिक डिक्टेटर दीप नारायण सिंह थे। 1927 में स्वामी सहजानंद ने भूमिहार ब्राह्मणों को संगठित करने हेतु पटना के नजदीक बिहटा के बिहटा में आश्रम की स्थापना की। ठीक है, तो बिहटा में आश्रम की स्थापना सहजानंद सरस्वती ने की थी। नवंबर उन्नीस सौ उनतीस में स्वामी सहजानंद ने बिहार प्रादेशिक किसान सभा की स्थापना की, उन्नीस सौ उनतीस में की, और श्री कृष्ण सिन्हा इसके प्रथम सचिव थे। ठीक है, तो ये आपका, इसके आगे हम चलते हैं। इसके आगे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान उत्तरी तथा मध्य बिहार में चौकीदारी कर का भुगतान करने से किसानों ने इनकार कर दिया था। कब? सबने अवज्ञा आंदोलन के समय। 1931 में गया में किसान आंदोलन का नेतृत्व जगुनंदन शर्मा कर रहे थे। 1931 में बिहार में जो गया में जो किसान आंदोलन हुआ था उसका नेतृत्व जगुनंदन शर्मा ने किया था। पाँच जुलाई, सॉरी, जून 1934 को बिहार में भीषण भूकंप आया था। पाँच जून उन्नीस सौ, पंद्रह जून उन्नीस सौ चौंतीस को आया था। और मई उन्नीस सौ चौंतीस में पटना में नरेंद्र देव की अध्यक्षता में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन पटना में हुआ, नरेंद्र देव की अध्यक्षता में हुआ, मई उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ। उसके बाद 1933 में स्वामी सहजानंद द्वारा बिहार किसान सभा के आंदोलन को पुनः सक्रिय किया गया। 1933 में किए। अपने तीसरे हाजीपुर सम्मेलन में इस सभा को एक जुझारू कार्यक्रम स्वीकार किया गया। अपने हाजीपुर वाले सभा में इसे जुझारू कार्यक्रम स्वीकार किया गया। 1935 ईस्वी में बिहार प्रांतीय कांग्रेस किसान सभा ने जमींदारी उन्मूलन का प्रस्ताव पारित किया था। बिहार प्रांतीय किसान सभा 1935 में जमींदारी उन्मूलन का प्रस्ताव पारित किया था। गया जिले के बकास्त जमीन किसान को दिलाने के लिए किसान संघर्ष का नेतृत्व यदुनंदन शर्मा ने किया था, जो यदुनंदन शर्मा पहले भी देखे कि गया में उन्होंने नेतृत्व किया था। और दरभंगा राज्य के क्षेत्रों में और सारण के किसानों का नेतृत्व जमुना ने किया था। दरभंगा और सारण के किसानों का नेतृत्व किसने किया था? जमुना ने किया था और गया में यदुनंदन शर्मा ने किया था। अनवारी क्षेत्र में किसानों के नेतृत्व राहुल संकृत्यान थे। नवंबर 1936 ईस्वी में मुंगेर जिले के बढ़ैया ताल में किसान सभा, बिहार किसान सभा ने जमींदारी उत्पीड़न के विरुद्ध संघर्ष किया। इसका नेतृत्व कार्यनंदन शर्मा ने किया। तो मुंगेर जिले के बढ़िया ताल के पास कार्यनंदन शर्मा ने किया था। उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव के चुनाव में कांग्रेस को बिहार में पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ। यहाँ कांग्रेस सरकार का गठन श्री कृष्ण सिन्हा के नेतृत्व में हुआ। फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस में राजनीतिक बंदियों की रिहाई के मामले में मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिया। किसानों के उग्र आंदोलन से भयभीत चंपारण, सारण, मुंगेर जिला की कांग्रेस कमेटियों ने उन्नीस सौ सैंतीस में स्वामी सहजानंद की सभा में कांग्रेसियों को सम्मिलित होने पर रोक लगा दी। ठीक है, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में सारण के को अपराधी जिला घोषित किया गया था। ये पूछता है कि किस जिले को अपराधी घोषित किया गया था, तो सारण जिले को अपराधी घोषित किया गया था। अपराधी जिला पटना के सीमावर्ती क्षेत्र मुंगेर, भागलपुर में आंदोलन के दमन हेतु वायुयानों का प्रयोग किया गया था। भागलपुर और मुंगेर में आंदोलन को दमन करने के लिए वायुयान का भी प्रयोग किया गया था। तो ये भी इम्पोर्टेंट एक पार्ट है जो इस तरह से इन बिटवीन लाइन से उठा के क्वेश्चन देता है। तो 1942 में उत्तरी आंदोलन में उत्तरी बिहार नेपाल की सीमा पर जयप्रकाश नारायण ने छापामार संघर्ष का नेतृत्व किया। हम लोग ऑलरेडी इस इतिहास में डिस्कस कर चुके हैं, बहुत अच्छे से किए हैं, तो उसको आप लोग जरूर देखिएगा। 11 अगस्त 1942 को पटना सचिवालय पर कांग्रेस ध्वज, कांग्रेस ध्वज फहराया गया था। अच्छा, ये जो समरी हम लोग पढ़ रहे हैं ना, ये आपका अच्छे से सफिशियंट है मेरे ख्याल से, लेकिन डिटेल जरूर वो वीडियो देखिएगा ताकि आपको स्टोरी का पूरा नरेशन पता चले, ताकि आप कनेक्ट कर पाएँ। सिर्फ रटना नहीं पड़ेगा, आपको समझ के भी थोड़ा कम याद करना पड़ेगा, ज़्यादा समझ समझ के आप कर पाएंगे। इसीलिए हमने पहले वो स्टोरी टेलिंग वाला काम पहले हम लोग कर चुके हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट बिहार का इतिहास, बिहार का जो हम लोग vivas panorama से किए हैं, उसमें आपको सारा मिल जाएगा। यहाँ तो हम लोग समरी देख रहे हैं, कुछ छोटा चीज़ भी ऐड हो जाएगा, प्लस समरी तो ऐड हो ही रहा है और सारा इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आ जाएगा। 11 अगस्त 1942 को पटना सचिवालय पर कांग्रेस ध्वज फहराया गया था। इस प्रकरण में 8 व्यक्ति पुलिस फायरिंग के में मृत्यु को प्राप्त हुए थे। 11 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जमशेदपुर में टाटा के कारखाने को 20 अगस्त 1942 को पूर्ण हड़ताल रही थी। यहाँ पुलिस में रामा, रामानंद तिवारी ने इनकलाबी सिपाही दल गठित किया था।
ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद मुंगेर में 20 में से 17 पुलिस स्टेशनों पर आंदोलन कार्यकर्ताओं ने अधिकार कर पंचायतों की स्थापना की थी। पटना में 10 अगस्त 1942 से 14 अगस्त 1942 तक सरकार नहीं रही थी। ठीक है, इस समय तक चार पाँच दिन तक सरकार नहीं रही थी। बिहार में 1942 के आंदोलनकारियों पर अमेरिकी सैनिकों ने गोली चलाने से इनकार कर दिया था। कहाँ के सैनिक इनकार कर दिए थे? अमेरिकी सैनिकों ने इनकार कर दिया था। चंपारण के सभी थानों पर राष्ट्रीय ध्वज उन्नीस सौ बयालीस के आंदोलन के दौरान फहराया गया था। चंपारण के सारे थाने पर भाई फहराया गया था। भागलपुर में राष्ट्रीय सरकार की स्थापना कर दी गई थी। दरभंगा के राजा ने भी आंदोलनकारियों का पक्ष लिया था। अक्टूबर 1942 में रामानंद मिश्र तथा जयप्रकाश नारायण हजारीबाग जेल से भाग निकलने में सफल थे। तो कहाँ से भागे थे? हजारीबाग जेल से। जब नेपाल सरकार ने उन्हें कैद किया तो जनता ने जेल पर आक्रमण कर उन्हें मुक्त करा लिया। और 25 अक्टूबर, ये सारा कुछ हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, मैं फिर से बोला हूँ डिटेल में। 25 अक्टूबर 1946 को बिहार में हुए सांप्रदायिक दंगे में कम से कम साढ़े सात हजार लोग मृत्यु के घाट उतार दिए गए थे। इसके आगे यहाँ से शुरू होता है बिहार सिखों का विशिष्ट ऐतिहासिक स्थल। तो यहाँ हम लोग कल के क्लास में पूरा करेंगे और उम्मीद करते हैं कि कल ये पूरा हम लोग ख़त्म कर लेंगे, थोड़ा लंबा वीडियो बना के। और अभी यहीं तक एंड करते हैं, मतलब अभी जो यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे थे यहीं तक एंड करते हैं। और उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आप लोगों को जो लोग नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई वीडियो आप लोगों को छूटे नहीं। और विश्वास मानिए, अगर हमारे साथ बने हुए लगातार पढ़िएगा तो एकदम श्योर है, लेकिन यही है शर्त कि आपकी कंसिस्टेंसी मेंटेन होनी चाहिए। आप लोगों से जो हमें कोऑपरेशन चाहिए वो ये चाहिए कि आप लोगों की तरफ से कंसिस्टेंसी में ब्रेक नहीं होना चाहिए। हम लोग कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आप मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करें। और विश्वास मानिए, जिस तरह से हम लोग अपने चैनल पे सारा का सारा इतिहास से लेके भूगोल, बिहार का स्पेशल, उसके बाद बिहार करंट अफेयर्स, आर्थिक सर्वेक्षण, बजट और ये जो हम लोग समीक्षा कर रहे हैं, ये समरी जो पढ़ रहे हैं, इसके अलावा लूसेंट से बायोलॉजी, इकोनॉमिक्स, ये सारा कुछ पढ़ना है, साइंस पूरा पढ़ना है, ये सारा कुछ कर रहे हैं एकदम सिस्टमेटिक। उसके बाद मॉक 40 मॉक टेस्ट हमारा चलना है। तो इस तरह से हम लोग प्रैक्टिस करवा देंगे कि अगर आप लोग कंटिन्यूटी सिर्फ मेंटेन कर देंगे तो रिजल्ट तो रिजल्ट पक्का है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो चलिए यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं कल एक नए क्लास में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।